अज़ीज़ दोस्तों नमस्कार। अज़ीज़ दोस्तों, Ankara तुर्की का कैपिटल, उसमें आ, हमला हुआ है, टेररिस्ट हमला हुआ है। और यह है कि उन्होंने तुसास जो कि तुर्किश एविएशन और स्पेस बेस है, उस पर भारी हथियारों से हम हमला किया है तीन लोगों ने, जिसमें दो लड़कियां हैं, एक लड़का है। और आखिरी ख़बर आने तक ये था कि आठ तीन लोग बकौल तुर्की की जो मिनिस्ट्री है उसके मुताबिक तीन मारे गए हैं, आठ ज़ख्मी हैं और आठ ही तकरीबन होस्टेज हैं। अब अज़ीज़ दोस्तों, कहानी ये है कि इसका ज़ाहिर इल्ज़ाम अभी तक तो कुर्दों के ऊपर लग रहा है, पीकेके जो कि तुर्किश कुर्दिश पार्टी है उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। एक लड़की ने अपने ऊपर बम बांध के सुसाइड अटैक किया और बम धमाके से उसने उड़ा दिया। बाकी एक लड़का और एक लड़की हथियारों से फायरिंग करते हुए अंदर घुस गए। कई लोगों को वहाँ पे बंदी बना लिया है। अज़ीज़ दोस्तों, कुर्दों का भी हिसाब किताब बलोचों जैसा ही है। बलोच भी तीन कंट्रीज़ में डिवाइडेड हैं, अफ़गानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान में। इसी तरह कुर्द भी सीरिया, इराक, तुर्की और ईरान में डिवाइडेड हैं। इसीलिए इनका मसला हल नहीं होता। अमेरिका जैसा दोगला पावर जो है, इसने इनको हमेशा यूज़ किया। फर्स्ट वर्ल्ड वार में भी इनको वादे किए गए थे कि साथ दो तो हम तुम्हें वहाँ से ओटोमन एम्पायर ख़त्म होगी और फिर हम वहाँ पे डीकोलोनाइजेशन करेंगे तो उसमें कुर्दिस्तान बना देंगे, लेकिन कुछ नहीं हुआ। फिर सेकंड वर्ल्ड वार में भी वादे हुए। सेकंड वर्ल्ड वार में भी उन्होंने यही कहा कि इस इलाके में हमारी मदद करें, तो कुर्दों ने पूरी मदद की, लेकिन end of the day world war ख़त्म हुई, कुर्दों को इंडिपेंडेंस कंट्री का ऐलान भी हुआ, लेकिन फिर इस पर अमल नहीं हुआ। और 1990 में जब जॉर्ज बुश सीनियर ने इराक पे पहला हमला किया था सद्दाम हुसैन के ऊपर, उस वक्त भी कुर्दों को यही वादा था कि कुर्दिस्तान आज़ाद कर देंगे इराक में ख़ास तौर पे, और मोसल कैपिटल होगा और उसके बाद बाकी जो ईरान, सीरिया और तुर्की में जो डिवाइडेड हैं उनको बाद में हम वो कर देंगे आज़ाद। लेकिन फिर वादे हुए, फिर थोड़ा नो फ्लाई जोन और ये वो बना के इनको थोड़ी सी आज़ादी दी, लेकिन एंड ऑफ द डे फिर आ, नहीं हो सका। कुर्दों के ऊपर सबसे ज़्यादा जो जुल्म कर रहा है ना वो तुर्की कर रहा है। इराक़ में तो अब ये काफ़ी हद तक बेहतर है कि सद्दाम हुसैन इनके ऊपर ऑपरेशन करता था, लेकिन अब इराक़ में इनकी हालत बेहतर है, लेकिन तुर्की इनके ऊपर हद से ज़्यादा जुल्म करता है। ये जो लड़की जिसने सीने पे बम बांधा था और एक लड़की जो हथियार लेके जा रही थी और एक लड़का, इनमें से एक लड़की जो पहचान हुई है उसकी, उसका नाम है कुर इस फराह करीम खुर्द, और इसके इसका गैंग रेप किया था तुर्किश आर्मी के लोगों ने। कुर्दों के साथ तुर्की में वही हो रहा है जो पाकिस्तान में बलूचों के साथ हो रहा है, और हद से ज़्यादा जुल्म कर रहे हैं। और चूँकि तुर्की अमेरिका का पार्टनर है, नेटो का मेंबर है, तो यह है कि कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है इनके ऊपर। लेकिन यह है कि एंड ऑफ द डे कितने भी जुल्म कर लें, जो आज़ादी की जेन्युइन मूवमेंट्स होती हैं ना, वो आखिरकार आज़ादी हासिल कर लेती हैं। जियो पॉलिटिकल हिसाब किताब में चूँकि ये डिवाइडेड हैं, एक कंट्री में होते तो <coughs> बलोच और कुर्द मसला कब का हल हो जाता। अजीज़ दोस्तों, तैयब अर्दोगान BRICS की मीटिंग में पार्टिसिपेशन के लिए पहुँचे थे कज़ान, Russia, और वहाँ पे जैसे ही वो पहुँचे इसके दो घंटे बाद ये खबर आ गई कि ये टेररिस्ट हमला हुआ है। आ, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये सीआईए का काम है, क्योंकि कुर्दों को सीआईए ने पिछले फर्स्ट वर्ल्ड वार से यूज़ करती हुई आई है, तो कुर्दों का सीआईए से काफ़ी कनेक्शन है। और चूँकि तुर्की नेटो का मेंबर है तो BRICS की मेंबरशिप के लिए या BRICS की मीटिंग में जाने का उसका क्या सेंस बनता है। ओनली नेटो कंट्री है जो BRICS की मीटिंग में गया है। तो आजकल एक्चुअली BRICS का भी मसला यह है कि BRICS बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती जा रही है। देखें, दुनिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग फोरकास्ट जो हुई है ना इकोनॉमीज की आईएमएफ की तरफ से, उसमें सबसे ज़्यादा फोरकास्ट है इंडिया की सेवन परसेंट, दूसरे नंबर पे फोर पॉइंट एट परसेंट चाइना की, वो भी BRICS का मेंबर, तीसरे नंबर पर Russia three point six BRICS, चौथे नंबर पर ब्राज़ील थ्री पॉइंट ज़ीरो BRICS, फिर पांचवें पे अमेरिका आता है जो कि जी सेवन का मेंबर है, फिर छठे में सऊदी अरब है। सऊदी अरब एक्चुअली देखें BRICS के पांच ओरिजिनल मेंबर थे, Russia, China, India, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका। इसके बाद चार और इसमें एडिशन हुए थे जो कि नहीं, इसके इसके बाद चार एडिशन हुए थे, इजिप्ट, इथियोपिया, ईरान और इमारात। और सऊदी अरब को ऑफिशियली इनवाइट किया गया है ज्वाइन करने के लिए, लेकिन इस मीटिंग में सऊदी अरब ने स्किप किया है। और जिस वक्त BRICS की मीटिंग चल रही थी तो अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन मोहम्मद बिन सलमान से मीटिंग कर रहे थे। तो ये एक खिचड़ी पक रही है। बाकी और भी कई कंट्रीज़ ने अप्लाई किया है, Algeria, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Belarus, Bolivia, Cuba, Kazakhstan, लंबी लिस्ट है। अजीज़ दोस्तों, BRICS एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अलायंस बनता जा रहा है। दुनिया की अगर ये सारे मेंबर बन जाते हैं तो दुनिया की आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन इसमें आ जाएगी और इकोनॉमी दुनिया की आधे से ज़्यादा इनकी हो जाएगी। मिलिट्री वाइज भी देखें तो टॉप फाइव जो मिलिट्री कंट्रीज़ हैं, टॉप फाइव या तो फोर ले लें तो उसमें तीन BRICS के मेंबर हैं, अमेरिका, Russia, China और इंडिया। तो इसमें से तीन BRICS के मेंबर हैं। BRICS एक बहुत इंपॉर्टेंट अलायंस बनता जा रहा है। डी डॉलराइजेशन, डॉलर की हेजेमनी को भी तोड़ने में की कोशिश हो रही है। चाइना के जी जिनपिंग ने अपनी एक स्पीच में ये कहा कि हमें दुनिया में जो वन साइडेड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स और फाइनेंशियल हेजेमनी है डॉलर की और अमेरिका की, उसको ख़त्म करना होगा और हमें <coughs> BRICS को बहुत स्ट्रॉन्ग करना होगा। एक तरफ अमेरिका के जो डीप स्टेट है वो ये राग अलाप रहे हैं कि व्लादिमीर पुतिन जो है वो आइसोलेटेड हो गए, इनका कोई भाव नहीं पूछ रहा। लेकिन व्लादिमीर पुतिन ने इस साल मेरा ख्याल है कम अज़ कम चार या पांच अलग अलग कंट्रीज़ के दौरे भी किए और इस मीटिंग में दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स आए, जिसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी थे, ली जिनपिंग चाइना का, फिर इजिप्ट का जनरल सीसी, साउथ अफ्रीका का प्रेसिडेंट, ब्राज़ील का प्रेसिडेंट, इमारात का प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जैद और इस तरह काफ़ी लोग आए थे। अमेरिका का ये जो प्रोपागेंडा है ना, छत्तीस डेलीगेशन थे इस मीटिंग में, छत्तीस। और अमेरिका का ये प्रोपागेंडा टूटता जा रहा है क्योंकि वो यूक्रेन Russia वार के चक्कर में, जो कि एक्चुअली यूक्रेन नेटो वार है और यूक्रेन की तो Russia नेटो वार है, क्योंकि यूक्रेन की तो कोई औकात नहीं है कि वो Russia जैसी पावर का मुकाबला करे, ये नेटो की वजह से। और इस कॉमेडियन को इन्होंने खड़ा किया है नेटो ने। ये कॉमेडियन कल यूरोपियन पार्लियामेंट गया तो इसकी हालत ख़राब थी, ऐसा लग रहा था कि कोई भिखारी होता है ना। आपको आजकल ये आज ये वीडियो बहुत वायरल हुई है खारगे की, जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, तो वो प्रियंका गांधी अपने नॉमिनेशन पेपर जमा कराने गई थी, तो वो बेचारा बाहर इतना सा दरवाज़ा खोल के अंदर आने की कोशिश कर रहा था, गार्ड ने इसको आने नहीं दिया, जबकि he is president of Indian National Congress. तो ये ढकोसला ही है। इसी तरह व्लादिमीर पुतिन का भी यही हाल था और व्लादिमीर पुतिन जंग भी हार रहा है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, ये एक आम आदमी को कंसर्ट से उठा के फौज में भर्ती करने के लिए ले जा रहे हैं, क्योंकि अब इनके पास लड़ने के लिए बंदे नहीं हैं। तो कंसर्ट में से उठा रहे हैं, शॉपिंग मॉल में से उठा रहे हैं, लोगों को उठा उठा कर ज़बरदस्ती फ़ौज में भर्ती किया जा रहा है। और ये है कि यूक्रेन बेसिकली जंग कब का हार चुका है, नेटो उसको ज़बरदस्ती चलाए जा रहा है, लेकिन एंड ऑफ द डे इस जंग का नतीजा बुरा ही होगा। अब बीबीसी कहता है कि वेस्ट का प्रेशर काम नहीं कर रहा, पुतिन ने दुनिया भर के अलाइज को जमा किया। और दूसरी तरफ New York Times so called BRICS group कह रहा है, सो कॉल्ड। और इसी तरह सीएनएन ने भी इसके ऊपर खबर लगाई और कोशिश ये हो रही है कि इसकी इम्पोर्टेंस को मिनिमाइज़ किया जाए, लेकिन ये मिनिमाइज़ कर नहीं सकते क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक अलायंस बनता जा रहा है, बहुत स्ट्रांग बनता जा रहा है। अभी तक ये नेटो वाला अलायंस नहीं बना, नेटो तो एक प्योर मिलिट्री अलायंस है क्योंकि इसमें कहीं कोई इकोनॉमी कहीं और कुछ नहीं है। नेटो प्योर मिलिट्री अलायंस है, जबकि जी सेवन और जी ट्वेंटी इनके इकोनॉमिक अलायंस हैं। जबकि BRICS अभी तक मिलिट्री अलायंस नहीं बना। BRICS का मेन जो मुद्दा था, मेन जो इशू था ना, वो ये था कि चाइना और इंडिया के आपस में इश्यूज थे जिसकी वजह से हो नहीं रहा था। और व्लादिमीर पुतिन ने अब इस बार कई काफ़ी अरसे से वो कोशिश कर रहा था और इस बार इसने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को और ली जिंग जिनपिंग को एक टेबल पे बिठा दिया और नेगोशिएशंस हुए। <coughs> पाँच साल पहले जो चाइना ने गलवान में जो बदमाशी की थी, इसके बाद ये पहली हाईएस्ट लेवल पे मीटिंग हुई है इंडिया और चाइना के लीडर्स की। दोनों तरफ पूरी पूरी कैबिनेट बैठी थी। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के साथ भी काफ़ी फॉरेन ऑफिस के और अजीत डोभाल साहब थे, जयशंकर जी थे, फॉरेन ऑफिस के ऑफिशियल्स थे, इसी तरह डिफेंस ऑफिशियल्स थे। ली जिनपिंग का भी प्राइम मिनिस्टर भी था, फॉरेन मिनिस्टर भी था, सारे लोग थे। और एक बहुत ज़बरदस्त मीटिंग हुई। लास्ट वीक ऑलरेडी चाइना और इंडिया ने इशू किया था स्टेटमेंट कि हमारे जो गलवान के बाद जो डिफरेंसेस हो गए थे अब वो हमने दूर कर दिए हैं और अब हमारे मसले हल हो चुके हैं। और अब कॉमन पेट्रोलिंग होगी और एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट बढ़ाया जाएगा और प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा। अगर ये प्रॉब्लम्स दोनों के सॉल्व हो जाते हैं जी, यही अमेरिका नहीं चाहता था। अमेरिका यही चाहता था कि चाइना और इंडिया का आपस में झगड़ा हो जाए, ये लड़ पड़े और इसको ये <coughs> दो ग्रोइंग पावर्स हैं चाइना और इंडिया, उससे जान छूट जाए। लेकिन इतनी कोशिशों के बाद भी इंडिया और चाइना में अंडरस्टैंडिंग बढ़ती जा रही है। ये अमेरिका के लिए अच्छा नहीं है और इसीलिए एक international campaign prime minister Narendra Modi के ख़िलाफ़ चलाई गई है, जैसे कनाडा में और अमेरिका में पनून के हवाले से। लेकिन और इस बार BRICS में ये जो मीटिंग हुई है, ये इसने अमेरिका को हिला के रख दिया है। अजीज़ दोस्तों, चाइना और इंडिया की मीटिंग में काफ़ी डिस्कशंस हुई, काफ़ी चीज़ें हुई। मुझे चूँकि लोग एतराज़ करते हैं कि यार आप वीडियो नहीं लगाओ, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं लगा रहा। इंडियन फॉरेन ऑफिस के नुमाइंदे ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उधर ही कज़ान Russia में, बताया कि क्या क्या बातें हुई और एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी डिस्कस हुई है। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और उनकी पूरी कैबिनेट की Russia के व्लादिमीर पुतिन और उनकी पूरी कैबिनेट के साथ एक ज़बरदस्त मीटिंग हुई। और इस तस्वीर से आप देख लें, खाली इस पिक्चर से अंदाज़ा होता है कि दोनों तरफ के चेहरे कितने मुस्कुराहटें हैं, जयशंकर जी, अजीत डोवल जी, मोदी जी और दूसरी तरफ उनकी रशियन जो पूरी टीम है। एक बहुत ही बॉडी लैंग्वेज ही बताती है कि कितनी ज़बरदस्त मीटिंग रही है। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि मेरी बातें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी रशियन में बोलता हूँ तो भी वो समझ जाते हैं, इसलिए कि हमारी अंडरस्टैंडिंग इतनी है कि हम एक दूसरे की बातें बगैर किसी ट्रांसलेटर के समझ जाते हैं। ये एक बड़ी बात है कि Russia जो है ना, वो इंडिया का हर दुख सुख का साथी रहा है और आज का नहीं है। जब से भारत आज़ाद हुआ है तब से भारत के दुश्मन पाकिस्तान को अमेरिका हथियार सप्लाई करता था जो कि भारत के ख़िलाफ़ यूज़ होते थे। अमेरिकन हथियारों से ही भारत 1965 और 1971 की जंगें पाकिस्तान ने अमेरिकन हथियारों के बल पे लड़ी हैं। फिर कारगिल और सियाचिन ग्लेशियर, इन सब में अमेरिकन हथियारों का इस्तेमाल हुआ है भारत के ख़िलाफ़। और ऐसे मौक़ों पे Russia भारत के साथ हमेशा खड़ा रहा है। Russia भारत का एक कॉन्फिडेंट फ्रेंड है। अजीज़ दोस्तों, इसके अलावा इजिप्ट के प्रेसिडेंट जनरल सीसी, उनसे भी मुलाकात अलग से हुई और काफ़ी डिस्कशंस हुई।
इमारात के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जैद से भी काफ़ी डिटेल में मीटिंग हुई और जिस हिसाब से इन दोनों की आप बॉडी लैंग्वेज देखें कि जिस हिसाब से ये एक दूसरे से बातें कर रहे हैं ना, उससे अंदाज़ा होता है कि ये कितनी फ्रेंडली फैमिली अंडरस्टैंडिंग है दोनों लीडर्स के दरमियान, दोनों कंट्रीज़ के दरमियान। यही मोहम्मद बिन जैद जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मिलते हैं तो पता चल जाता है कि एक वकील, एक कफील है और एक कफील का ग़ुलाम है, एक भिखारी है और एक भीख देने वाला है। लेकिन जब ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी से मिलते हैं तो इनको पता होता है कि ये कोई भीख नहीं मांगेगा, इसके साथ हमारी बातचीत होगी, भारत के साथ हमारी ट्रेडिंग होगी, कोई भी एग्रीमेंट होगा, कोई भी चीज़ होगी, उसका फ़ायदा इमारात और भारत दोनों को होगा और ये टू वे चीज़ें होती हैं। इसी तरह सबसे मीटिंगें हुई, काफ़ी डिटेल में चीज़ें हुई, BRICS का भी एक अच्छा वो रहा और ख़ास तौर पे भारत के लिए काफ़ी पॉजिटिव्स हैं इसमें। मैं कहता हूँ कि महादेव की कृपा है कि भारत को नरेंद्र मोदी जैसा लीडर मिला है। इतनी साजिशें अंदर और बाहर हो रही हैं, इसके बावजूद जिस तरह भारत को लेके आगे बढ़े जा रहे हैं आंखें बंद करके, मतलब किसी से डरते नहीं है, दबते नहीं है, डिक्टेशन नहीं लेते, किसी चीज़ के प्रेशर में नहीं आते। आप ये देखें कि इतना बड़ा कोविड का कांड आया, उसको भी प्यार मोहब्बत से निपटा लिया गया और जो नुकसान कोविड भारत को पहुंचा सकता था उसको बहुत ही मिनिमाइज़ किया गया, वरना यूरोप और अमेरिका में कोविड ने जो तबाहियां मचाई हैं ये तो लिखते नहीं है ना। इनके अखबार तो लिखते थे कि भारत के दरियाओं में कोविड की वजह से लाशें डूब रही हैं। इनके मिलियंस ऑफ लोग मरे हैं, मिलियंस, बोलते नहीं हैं ये, क्योंकि पूरी दुनिया का मीडिया अमेरिका का डीप स्टेट चला रहा है। तो अजीज़ दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी भारत को कहाँ से कहाँ ले जा रहे हैं। एक मिसाल ले लें कि ये इतना बड़ा जो इशू है Russia यूक्रेन वार का, इसमें भारत का रोल देख लें। जून, इस साल के जून में, चार महीने पहले ये मिले, नरेंद्र मोदी जी मिले जेलेंस्की से, फिर जुलाई में पुतिन से मिले, अगस्त में फिर जेलेंस्की से मिले, अब अक्टूबर में पुतिन से मिले। ओनली कंट्री है भारत जो Russia से और यूक्रेन के बीच में कुछ ना कुछ चीज़ें बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है। BRICS की मीटिंग में भी ये कहा गया कि इसके बारे में डिस्कशन हुई Russia यूक्रेन वार के बारे में और पुतिन ने एक्सप्लेन किया कि किस तरह हम ये चीज़ें फेस कर रहे हैं, हमें कोई शौक नहीं है कि हम यूक्रेन पर हमला करते, लेकिन हमें मजबूर किया गया। इसी तरह जो गज़ा इसराइल का मसला है, इसमें भी भारत से इसराइल की भी लीडरशिप बार बार कांटेक्ट करती है और पैलेस्टीनियन लीडरशिप भी बार बार कांटेक्ट करती है। और ये है कि भारत पे दोनों साइड भरोसा भी करते हैं। और BRICS की मीटिंग में जो आखिरी प्रेस रिलीज़ हुई उसमें कंडेम किया गया इसराइल को कि इसराइल जो लेबनान और गज़ा में जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। <coughs> वो अलग कहानी है, वो मैं आपको Russia यूक्रेन वो गज़ा इसराइल के मामले पे डिटेल में बताऊंगा। साफ सफाई कर रहा है भाई नेतन्याहू, सफाई करने वालों को बहुत कुछ फिर ये है कि वो कहते हैं ना कि घी के साथ घुन भी पीस जाते हैं, और तो वो सफाई कर रहा है, वो मजबूर हो गया है। अब 1948 से हर कुछ अरसे बाद फ़लस्तीनी कभी कोई फ़तह के नाम पे, कभी पीएलओ के नाम पे, कभी हमास के नाम पे, कभी हिज़बुल्लाह के नाम पे, तो कुछ ना कुछ चीज़ें करता ही रहता है। तो इस बार जो हुआ ना सात अक्टूबर 2023 को, इसके बाद इसराइल ने कहा कि नहीं बहुत हो गया, एक पीस एग्रीमेंट चल रहा था, सब कुछ था, हमने गज़ा को फ्री हैंड दिया हुआ था, फ्री हैंड था जब भी 200 माइल की टनलें बन गई ना, तो उसने कहा बहुत हो गया भाई, अब नहीं, अब नहीं, आप बार बार हमला करते हो और आपकी आइडियोलॉजी ये है कि हमने यहूदियों को नहीं छोड़ना, यहूदियों को तो हमने मारना है, पूरी दुनिया में जहाँ भी यहूदी होगा वो हमें मारना है। जब आपकी ये आइडियोलॉजी हो ना, तो फिर अब वो नेतन्याहू थक गया है। तो यह है कि ऑल इन ऑल BRICS की मीटिंग बड़ी कामयाब रही, बड़ी ज़बरदस्त रही, और यह है कि इसके नतीजे भारत को फ्यूचर में पता चलेगा। और आप देखिएगा कि BRICS अभी और स्ट्रॉन्ग होगा, इसमें सऊदी अरब भी आएगा, अल्जीरिया भी आएगा, और इसमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंट्रीज़ आएंगे जिससे कि मामलात अच्छे होंगे। एक चीज़ BRICS के लोगों को, BRICS की लीडरशिप को ध्यान में रखनी होगी कि वो कंट्रीज़ जो रिलीजियस आइडियोलॉजी को सुप्रीम बनाते हैं और उसमें फिर ह्यूमन राइट्स इंक्लूड नहीं होता, उसमें रिलीजियस माइनॉरिटीज़ का हाल ख़राब हो जाता है, जैसे बांग्लादेश है, जैसे पाकिस्तान है। इन दो कंट्रीज़ को तो आप मेंबरशिप देने का सोचिएगा भी नहीं। तो बाकी Algeria, Azerbaijan, Bolivia, Belarus, Kazakhstan, Senegal, Thailand, Venezuela, ये सब ने मेंबरशिप के लिए जो अप्लाई किया है, इनको देने के बारे में सोचा जा सकता है। वेनेजुएला के प्रेसिडेंट भी आए थे, प्राइम मिनिस्टर वियतनाम के भी आए, काफ़ी दुनिया की लीडरशिप आई है। और मैं समझता हूँ कि ये ब्रिक का BRICS का अलायंस है ना, वो दुनिया में बैलेंस ऑफ पावर करेगा। जब से सोवियत यूनियन टूटा है, दुनिया यूनिपोलर हो गई है। अमेरिका की अकेले की बदमाशी है जो तीस कंट्रीज़ की आर्मी नेटो के नाम पे लेके पूरी दुनिया में दंदनाता फिरता है, जहाँ जिसकी जो मर्जी आता है कर जाता है, अपने डिक्टेशन चलाता है। Elected governments like Bangladesh, South America में तो करता ही रहता है, कभी वेनेजुएला में, कभी किधर कभी किधर। बांग्लादेश में पहली बार अमेरिका ने रेजिम चेंज किया है, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को तोड़ा है। तो ये बदमाशियाँ ख़त्म करने के लिए अब ज़रूरी है कि एक ये अलायंस, और होपफुली अगर इंडिया और चाइना की आपस में बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो जाए ना, तो BRICS का कॉमन मिलिट्री अलायंस बन सकता है और वो एक बहुत बड़ी पावर हो जाएगी। इसलिए कि जैसे नेटो है, नेटो के जो कंट्रीज़ हैं तीस कंट्रीज़, वो आपस में नहीं लड़ते, इनके आपस में झगड़े नहीं होते। हालांकि ग्रीक और ग्रीस और तुर्की का ऐसा ही मसला है जैसे इंडिया पाकिस्तान का है, लेकिन चूंकि दोनों नेटो के मेंबर हैं इसलिए पीस है वहाँ पे, अंडरस्टैंडिंग है, सब चीज़ें हैं। क्योंकि ये ग्रीस और तुर्की का मसला इंडिया पाकिस्तान का तो अभी पचहत्तर साल का है, इनका तो कई सेंचुरीज का है। ऑटोमन एम्पायर से पहले ग्रीक एम्पायर थी और ये सब चीज़ें थी। तो अजीज़ दोस्तों, hopefully BRICS will bring some balance in this world. Thank you very much अजीज़ दोस्तों for all your support. Kindly keep supporting.